मुरादाबाद सदर कोतवाली शेतर के अंतरगत उस समय हड़कम मच गया जब दो शराब यूवक मामली बात पर आपस में भिर गए उनका आपस में जगड़ा इतना बढ़ गया कि जिसमें एक यूवक की मोत हो गई यूवक की मोत से उसके परिवार में कोहराम मच गया है जानकारी के अनुसार सदर कोतवाली शेतर के महोला कंजरी सराय निवासी विनोद अपनी कैंटीन चलाता था विनोद शराब पीने का भी आदी था बताया गया कि मंगलवार की दोपहर विनोद ने शराब पी रखी थी और उसका दूसरे शराबी यूवक विशाल से किसी बात को लेकर छखड़ा हो गया देखते ही देखते दोनों में मार पिछ हो गई इसी बीच नशे में धूत विशान ने बैट विनोद के सिर में मार दिया जिस से वहग गंभी रूप से घायल हो गया परिजिनों ने उसे तुरंट जिला अस्पताल पहुंचाया जहां ड्रोक्टरों ने उसे मृत घोशित कर दिया जिसके बाद अस्पताल स्टाफ ने शव को मरचरी में रखवा कर पुलिस को सूचना दे दी है गटना को अंजाम देकर विशाल मोके से फरार हो गया तो किस बात तो लेकर जगड़ा गटना हुए तो रहा थे पास इस मात पी मारा उन्टो कोई बात नहीं थी पिल्खल भी अब क्या जाते हैं अब कि घटना हुए गटी की मौत हुए क्या है बूरा माद एक बेप्ती बिनोद जिसकी मेरे लगवग चालिस वर्स है उसके प्रश्मित हो गई आज पास लोगों से और जो पीडित पच्छ इंसे बात की गई तो उनको बताया गया कि यह डिंक करते थे डिंक करके आपस में कहा सुमी हो जाती थी तो तेजना बस उसके द्वारा एक डंडा मारना बताया गया है पीडित पच्छ की तरफ से तहरी प् अभी फरार है जल्दे ही उसको अरिष्ट कल लिया जाए जब पॉब्लिक प्लेस पे हुआ है और लोग डिंक करके उनमें आपस में कहा तो नहीं हो इसके बाद बिसाल द्वारा बिनोज के उपर डंडे से वार कर दिया गया जिससे इगटना गढ़ती जे बीडी बांक्व इसे ही लेटेस को पाने के लिए बाल इकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइख शेर और सुब्सक्राइब करें हैंने वाल